नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? देखिए, यूपीएससी टॉपर्स में ऐसी कौन सी खास बातें होती हैं जो कि एक नॉर्मल एवरेज कैंडिडेट में नहीं होती हैं? यूपीएससी टॉपर्स जैसे कि गौरव अग्रवाल की बात कर लीजिए, tina dabi की बात कर लीजिए, रोमान सैनी हो गए, अर्तिका शुक्ला हो गई, ये तो हो गए वो टॉपर्स जो कहीं ना कहीं थोड़ा न्यूज़ में रहते, थोड़ा फेमस हो गए थे। ईरा सिंघल हो गई, कनिष्क कटारिया हो गए। फिर अगर आप देखिए वो लोग जो कहीं ना कहीं मेरिट लिस्ट में आते हैं उनको भी आप टॉपर्स ही बोलोगे। टॉपर्स नहीं बोलोगे तो मैं बोलूँगा कि भाई जो टॉप हंड्रेड रैंक्स में आ रहा है या टॉप टू हंड्रेड रैंक्स में आ रहा है वो टॉपर ही है। तो जो जिसकी पचास रैंक है, जिसकी फर्स्ट रैंक है, इनके नंबर में बहुत ज़्यादा फर्क नहीं होगा क्योंकि नंबर्स आसपास ही होते हैं, थोड़े नंबर ज़्यादा होने की वजह से रैंक आपके ऊपर उठ जाती है। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ उन सब लोगों के लिए जो कहीं ना कहीं यूपीएससी का एग्जाम क्वालिफाई कर रहे हैं टॉप दो हंड्रेड रैंक्स में, तो मैं उनको टॉपर बोलूँगा। अब इन टॉपर्स में ऐसा खास है, ऐसा क्या खास है जो नॉर्मल कैंडिडेट्स में नहीं है? अक्सर कर सुना होगा दो प्रकार के लॉट होते हैं। एक लॉट ये होता है जो काफ़ी घिसा हुआ होता है यूपीएससी में, फर्स्ट अटेम्प्ट नहीं निकला, दूसरा अटेम्प्ट नहीं निकला, तीसरा अटेम्प्ट नहीं निकला, चौथा निकल गया। इस प्रकार के एग्जाम्पल्स आपको ये जो टीवीएफ aspirant वाली सीरीज आई थी उसमें देखे। कुछ ऐसे लोग होते हैं जो फटाफट से आए, उन्होंने पहला अटेम्प्ट दिया, निकले, टॉप भी मार गए। tina dabi उसके एग्जाम्पल्स हैं। और भी बहुत सारे लोग हैं। कुछ लोग ऐसे हैं कि पहले एग्जाम देते नहीं हुआ, दूसरी बार एग्जाम दिया आईआरएस हुआ, तीसरी बार एग्जाम दिया या चौथी बार एग्जाम दिया तो IAS हुआ। तो ये अलग अलग लॉट्स हैं। ये अलग अलग लॉट्स में क्या दिमाग का फर्क है? क्या इन टॉपर्स में बहुत ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी दिमाग है जो कि एक नॉर्मल एवरेज कैंडिडेट में नहीं होता है? ऐसा कुछ भी नहीं है। मैं आपको एक फ़र्क बताने की कोशिश करता हूं कि टॉपर्स में और एक एवरेज कैंडिडेट में फ़र्क क्या है। अगर आप tina dabi जी की बात करो तो पॉलिटिकल साइंस, उनका शायद बैकग्राउंड पॉलिटिकल साइंस का है, किसी और टॉपर की बात करो, फॉर एग्जाम्पल गौरव अग्रवाल जी की बात की जाए, दो हज़ार तेरह में उन्होंने टॉप किया था, फर्स्ट रैंक आई थी। तो भाई आईआईटी कानपुर के पास आउट है, फिर आईआईएम लखनऊ से उन्होंने एमबीए किया, फिर वो चले गए फॉरेन में नौकरी करने के लिए। आप अगर आप इनका एजुकेशनल बैकग्राउंड देखोगे तो बहुत रिच एजुकेशनल बैकग्राउंड है। अगर आप tina dabi की घर पे भी देखेंगे तो भाई सब ग्रुप ए ऑफिसर्स हैं उनके पेरेंट्स। तो इन लोगों का जो बैकग्राउंड होता है ना, ये बैकग्राउंड काफी रिच है। रिच इन द सेंस मैं पैसे वाले रिच की बात नहीं कर रहा हूं, मैं इंटेलेक्चुअल रिचनेस की बात कर रहा हूं। यहाँ पे आपने अपनी एजुकेशन शुरू करी और आपको द हिंदू पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही है, बहुत नॉर्मल बात है, हो सकता है द हिंदू ना समझ में आ रहा हो, भाई ट्रिकी भाषा है। लेकिन गौरव अग्रवाल और tina dabi जैसे जो लोग होते हैं ना, वो हिंदू को एक लाइन में समझते हैं। आप समझिए, मैं बस एक एग्जाम्पल दे रहा हूं, एक लेवल होता है, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल जब tina dabi और गौरव अग्रवाल जैसे लोग इस कंपटीशन में घुस रहे हैं, वो ऑलरेडी बहुत ऊपर हैं अपने इंटेलेक्चुअल अचीवमेंट में, बस उनको कंटेंट पढ़ के रिप्रोड्यूस कर देना एग्जाम में। लेकिन जब एक नॉर्मल बच्चा पढ़ाई में घुसता है, मेरा या आपके जैसे बच्चा पढ़ाई में घुसता है, तो उस केस में पहले उसको अपना लेवल उठाना पड़ता है, अपना इंटेलेक्चुअल लेवल उठाना पड़ता है, और उसके बाद फिर उसको कंटेंट में घुसना पड़ता है। तो ऐसा नहीं कि जब आप यूपीएससी की पढ़ाई में घुसोगे तो आप पहले कंटेंट में घुस रहे हो, ये मत सोचो, पहले आप अपने इंटेलेक्चुअल लेवल को बढ़ा रहे हो, चूंकि आपका इंटेलेक्चुअल लेवल अभी थोड़ा नीचे है, हिंदू समझने में परेशानी हो रही है।
मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप कम दिमाग वाले हो या कम बुद्धि है आपने। पॉइंट समझने की कोशिश कीजिए। आपको अभी अपने आप को मांझना है तो भाई ढंग से इंग्लिश राइटिंग की प्रैक्टिस करनी है, कहीं ना कहीं हिंदू एक बार में समझ में आ जाए इसकी प्रैक्टिस करनी है। पॉइंट समझ रहे हो बात को? किसी किसी को सी सेट नहीं आ रहा है भाई, ठीक है ना, तो सी सेट में मैथ्स की प्रैक्टिस कर रहा है, तो इस प्रकार की चीजें आपका समय लेती हैं। कभी-कभी आपको अपना लेवल बढ़ा के इन टॉपर्स के बराबर लाने में एक से दो साल लग जाते हैं और उसके बाद आप कंटेंट का एग्जाम देते हो, निकाल ले जाते हो। तो जो चौथे अटेम्प्ट में निकल रहा है, आप कह सकते हो कि हो सकता है एक से दो साल शुरुआत को उसको अपना इन, अपना कह सकते हो इंटेलेक्चुअल अचीवमेंट लाने में समय लग गया हो। तो इसीलिए बोलते हैं ये जो टॉपर्स आपके सामने बैठे हैं, ऐसा नहीं है कि ये आउट ऑफ द वर्ल्ड हैं। कुछ लोग होते हैं एक्स्ट्राऑर्डिनरी, पर जरूरी नहीं कि जितने भी टॉपर्स हैं सब एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं है। एक्स्ट्रा उन्होंने अपने दिमाग को घुसा है, उन्होंने पहले ही अपने आप को इस काबिल बनाया है कि वो बस जैसे ही यूपीएससी तैयारी में घुसेंगे वो सीधे कंटेंट पढ़ के रिप्रोड्यूस करेंगे। आप यूपीएससी तैयारी में घुसने के समय जब कंटेंट पढ़ रहे होगे तो साथ साथ इस बात के लिए भी स्ट्रगल कर रहे होगे कि हिंदू की इंग्लिश समझनी है, आंसर राइटिंग में मुझे तेज लिखना है, ठीक है, सी सैट में भाई मैथ्स का पेपर पूरा सॉल्व होना चाहिए, पता चला six third two one third number नहीं आया तो बाहर हो जाएंगे। तो इस प्रकार की चीजें आपको परेशान करती हैं जो कि आपका शुरू का बहुत समय लेके जाती हैं। तो आप ये मत सोचिए कि सीधे सीधे आप कंटेंट पढ़ रहे हो। पॉइंट समझ रहे हो बात को? प्लस एक और पॉइंट है, आप जैसे अर्तिका शुक्ला हो गए, tina dabi हो गई, रोमन सैनी जैसे लोग हो गए, इन्होंने उसी ऑप्शनल को चुना जिस ऑप्शनल से इन्होंने पढ़ाई की थी, तो इनका ऑप्शनल पहले से रेडी था। आप जब यूपीएससी की तैयारी में घुसते हो तो नया ऑप्शनल चुन रहे होते हो, आप डिसाइड कर रहे हो कि भाई मैं कौन सा ऑप्शनल पढ़ूं। और अर्तिका शुक्ला ने मेडिकल साइंस से यूपीएससी निकाला, पहले ही मेडिकल साइंस ऑप्शनल पढ़ रखा है, तो अलग से तैयारी करने की जरूरत नहीं पड़ी, तो वो भी समय बचा। आपको ऑप्शनल पढ़ने में हो सकता है सात आठ महीने एक साल चला जाए, तो ये चीजें भी तो मैटर करती हैं ना। तो इसीलिए यहाँ पे यूपीएससी टॉपर्स बाकी एवरेज कैंडिडेट से थोड़ा ऊपर निकल जाते हैं, ठीक है। तो इस पॉइंट को आप समझने की कोशिश करो। तो अगर आपका फर्स्ट अटेम्प्ट या दूसरे अटेम्प्ट या तीसरे अटेम्प्ट में निकल नहीं रहा है तो आप बेवकूफ नहीं हो, लेकिन एक बात हमेशा याद रखना कि with every step, with every year आप अपना लेवल बढ़ा पा रहे हो या नहीं बढ़ा पा रहे हो, इसके लिए आपको खुद में इंप्रूवमेंट नजर आना चाहिए। हिंदू पेपर पढ़ने में परेशानी हो रही, चार से पांच महीने में इतना हिंदू पेपर पढ़ोगे, पढ़ समझ में आना शुरू हो जाए, ठीक है ना। सी सेट के सवालों में प्रॉब्लम हो रही है तो भाई चार से पांच छह महीने की प्रैक्टिस के बाद भाई सी सेट निकालना बिल्कुल फिक्स है, आपके दिमाग में क्लियर होनी चाहिए ये बात। ऑप्शनल की तैयारी एक साल के अंदर होनी चाहिए, सात आठ महीने के अंदर। आपको अपने खुद के सेल्फ टारगेट्स लेके चलने पड़ेंगे, अपने इंटेलेक्चुअल अचीवमेंट को बढ़ाना पड़ेगा, तो आप उम्मीद कर सकते हो कि आगे आने वाले समय में एग्जाम को क्वालिफाई कर लोगे। देखिए ऐसे लोग तो हमेशा आएंगे जो एकदम से आएंगे, फटाफट एग्जाम देंगे, निकल जाएंगे, क्योंकि अपना लेवल उन्होंने पहले ही ऊपर बढ़ा रखा है, उन्होंने बचपन में वो मेहनत करी है कि आज उनका लेवल पहुंच चुका है। अगर आपने नहीं करी तो आपको अब करनी पड़ेगी, बट पॉसिबल है, आपको एक साल दो साल वो मेहनत करनी पड़ेगी, आप तब उनके लेवल पे आ जाओगे, फिर कंटेंट में घुसोगे, फिर एग्जाम निकालोगे। I hope मेरा पॉइंट समझ गए होगे आप लोग। Thank you for watching, have a great day.